जादू टोने से सम्मोहित प्रतीक पूरी तरह राहुल का मुंह तकिए से दबाने जाए उससे पहले ही वहां पर नव्या आ जाती है और वो उस पर गंगा जल छिड़कती है। भाभी, नव्या, प्रतीक, तुम दोनों इस वक्त मेरे कमरे में क्या कर रहे हो? राहुल, मुझे मायके में रहकर बहुत बेचैनी महसूस हो रही थी। मुझे लगा ही था कि रात को कुछ ना कुछ हो सकता है और यहाँ आने पर मैंने देखा कि प्रतीक सम्मोहित होकर तुम्हारा मुंह तकिए से दबाने जा रहा है। क्या? हे भगवान, अच्छा हुआ भाभी जो आप सही समय पर यहाँ पर आ गई और आपने मुझ पर गंगा जल छिड़का और आज आपकी ही वजह से भैया की जान भी बच गई। हाँ नव्या, सच में ये जो कोई भी है उसका जादू टोना कुछ ज्यादा ही भयानक होते जा रहा है। हाँ राहुल, और मुझे माफ कर दो क्योंकि मैंने उस दिन धागा जानबूझकर निकाला था ताकि मैं रात में सम्मोहित होकर उस व्यक्ति के पास जाऊं जो जादू टोना कर रहा है। मैंने माँ को बोला था कि आप मेरा रात में पीछा करना और मुझ पर गंगा जल छिड़कना ताकि हम दोनों रंगे हाथ उस व्यक्ति को पकड़ पाए। लेकिन माँ तो उस रात घोड़े बेचकर सो रही थी और मैंने माँ जी की साड़ी उस व्यक्ति को दे दी। हाँ भैया, भाभी की बात से मैं सहमत हूँ। जो कुछ भी हुआ है उसमें भाभी की कोई भी गलती नहीं थी। एक तरह से देखा जाए तो इन्होंने हमारी जान बचाने के लिए ही ये सब किया है और माँ की मौत के पीछे भी उस व्यक्ति का ही हाथ है जो ये जादू टोना कर रहा है। हाँ राहुल, और इस समय हम पांचों को एक साथ होना बहुत जरूरी है। वो जो कोई भी है वो हम पांचों को नहीं छोड़ेगा, इसलिए अब हम सबको एक साथ ही रहना चाहिए। ठीक है नव्या, मैं समझ सकता हूँ और मुझे भी माफ कर दो। माँ की जाने के गम में मैं कुछ भी समझ नहीं पाया और गुस्से में आकर मैंने तुम्हें घर से बाहर निकाल दिया। और तुम सही कह रही हो नव्या, हम सबको साथ में ही रहना चाहिए क्योंकि एकता में बल होता है और हम सब एक होकर इस जादू टोने का खात्मा करके ही रहेंगे। तभी नव्या की नजर प्रतीक के हाथ पर जाती है और वो देखती है कि उसके हाथ में से वो रक्षा धागा फिर से टूट चुका है। क्या? लेकिन ये कब टूटा? मैंने तो इसे निकाला भी नहीं। सोने से पहले तो ये मेरे हाथ में ही था। तभी राहुल अपने फोन में घर के सीसीटीवी फुटेज चेक करता है। ये क्या? ये मास्क वाली लड़की खिड़की से आई है और इसने प्रतीक के हाथ से धागा काटा है। क्या?
बाप रे, उसने ये सब इसीलिए किया ताकि वो देवर जी को सम्मोहित करे और इनके हाथों से तुम्हारी जान ले ले राहुल। हाँ नव्या, तुम्हारा कहना एकदम सही है। और प्रतीक, तुम चिंता मत करो, पूजा घर में मैंने धागे बचा कर रखे थे, मैं अभी लाती हूँ उन्हें। फिर नव्या उन धागों को लाकर फिर से प्रतीक के हाथ में बांध देती है। अब ठीक है, अब वो इसे नहीं निकाल पाएगी क्योंकि अब हम सब साथ रहेंगे और एक दूसरे का ख्याल रखेंगे। हाँ भाभी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब उस हादसे के बाद से वो पांचों एक ही घर में रहने लगते हैं। किसी भी बाबा को हवन या पूजा करने के लिए कह दिया तो वो या तो मना कर देगा या फिर वो मास्क वाली लड़की अपने जादू टोने से उन्हें तकलीफ देगी। उससे अच्छा तो यही होगा कि हम खुद घर में हवन करें। हाँ माँ, वैसे भी हमें मंत्र जाप करना आता ही है। फिर वो पांचों लोग साथ में बैठकर हवन करते हैं और ये देखकर मास्क वाली लड़की बहुत गुस्सा होती है। नहीं, ये लोग ऐसा नहीं कर सकते, ऐसे तो मेरा जादू टोना कुछ काम ही नहीं करेगा, मुझे कुछ ना कुछ तो करना ही होगा। तभी कुछ ही देर बाद में अचानक से वहां पर एक छिपकली आ जाती है और उससे डरकर कस्तूरी उठ जाती है। नहीं, बचाओ, छिपकली, छिपकली है वहां पर, हाय दैया, अरे बचाओ कोई मुझे। कस्तूरी के उठने के कारण बाकी चारों भी उठ जाते हैं और पूजा में भंग हो जाता है, जिस कारण हवन की अग्नि बुझ जाती है। क्या माँ आप भी, और एक मामूली सी छिपकली के कारण आपने इतना हंगामा मचा दिया। देखिए अब आग भी बुझ गई। कस्तूरी, तुम्हें तो बस हमेशा गड़बड़ करना ही आता है। माफ करना मुझे, लेकिन मैं छिपकली से बहुत डरती हूँ, तुझे तो पता ही है ना नव्या। तभी अचानक से वहां की लाइट बंद चालू होने लगती है। हे राम जी, आलतू जलाल तू आई बला को टाल तू, आलतू जलाल तू आई बला को टाल तू। नव्या, मेरी तो जान ही निकले जा रही है। आज तक मैंने तो ये सब फिल्मों में होते हुए देखा था, लेकिन आज तो ये सब हमारे साथ हो रहा है और इसे देखकर तो मेरा जी बहुत घबरा रहा है। घबराइए मत देवर जी और हिम्मत मत हारिए। तभी अचानक से राहुल, गिरीश और प्रतीक तीनों सम्मोहित होकर घर से बाहर जाने लगते हैं। माँ, इन्हें देखो, ये तीनों अजीब तरीके से चल रहे हैं। हाँ बेटी, लगता है ये तीनों सम्मोहित हो गए हैं और वो मास्क वाली लड़की इन्हें अपने पास बुला रही है। नहीं माँ, ऐसा नहीं होना चाहिए। राहुल, देवर जी, पापा, रुक जाइए। नहीं नव्या, ये तीनों हमारी आवाज नहीं सुन पाएंगे। हाँ माँ, हमें इनका पीछा करके इन्हें रोकना होगा। गंगा जल लीजिए और चलिए जल्दी से। हाँ नव्या। वो दोनों आगे बढ़ने की कोशिश करती है, लेकिन उनके पैर आगे ही नहीं बढ़ते। नव्या, हमारे कदम आगे क्यों नहीं बढ़ पा रहे? लगता है जादू टोने के कारण हमारे पैर जम गए हैं। अब हम क्या करेंगे माँ? नव्या और कस्तूरी बेहद डर जाती है। देख बेटी, हम दोनों के पैर जादू टोने के कारण थम गए हैं, लेकिन मुंह तो है ना। चल जल्दी से हनुमान चालीसा बोल। हनुमान जी की शक्ति के आगे यह जादू टोना कुछ नहीं है। हाँ माँ, आपने बिल्कुल सही कहा।
जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहु लोक उजागर।
रामदूत अतुलित बल धामा, अंजनी पुत्र पवन सुत नामा। हनुमान चाली के जाप के कारण उन दोनों के पैर छूट जाते हैं और वो दोनों भागते हुए उन तीनों के पास चली जाती है और उन तीनों पर वो गंगा जल छिड़कती है, जिसके बाद वो तीनों फिर से होश में आते हैं। हम तीनों यहाँ पर इस बीच रास्ते में कहीं हम तीनों सम्मोहित तो नहीं हुए थे ना?
हाँ दामाद जी, आप तीनों सम्मोहित होकर जा रहे थे और जब हम दोनों ने आप तीनों का पीछा करने की कोशिश की तब तो हमारे भी पैर जम गए थे, लेकिन हनुमान चालीसा बोलने के कारण हम आगे बढ़ पाए।
लेकिन ये सब आखिर हो क्या रहा है? अभी तो हमारे हाथ में भी धागा है, फिर ये सब क्यों हो रहा है? इसका साफ मतलब यही है कि वो लड़की अपने जादू टोने को समय के साथ साथ और भी ज्यादा ताकतवर कर रही है, ताकि वो हमें पूरी तरह बर्बाद करे और उसमें वो कोई भी कसर नहीं छोड़ना चाहती। मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा कि ये सब मेरे और मेरे परिवार के साथ हो रहा है।
जो भी हो, अब हमारा घर पर या फिर किसी और जगह पर रुकना खतरे से खाली नहीं है, इसीलिए हमें मंदिर जैसी पवित्र जगह पर रुकना चाहिए। वहाँ पर उस लड़की का जादू टोना कुछ काम नहीं करेगा।
पता नहीं वो लड़की हमारे साथ ऐसा क्यों कर रही है, आखिर उससे हमारी क्या दुश्मनी है? हाँ भैया, हमारे और भाभी के परिवार के किसी के साथ कोई भी दुश्मनी नहीं है, फिर भी हमारे साथ ये सब हो रहा है।
फिर वो सब एक मंदिर चले जाते हैं और उधर वो मास्क वाली लड़की और ज्यादा गुस्सा और परेशान हो जाती है। ये लोग खुद को बहुत होशियार समझ रहे हैं ना, अब देखना, अब तो तुम लोगों को मैं मार कर ही रहूंगी। अब तो मेरा बदला जल्द से जल्द पूरा होगा। फिर कुछ ही देर बाद मंदिर में वो पांचों भी सो जाते हैं और तभी अचानक से प्रतीक को एक कॉल आता है और वो कॉल मास्क वाली लड़की ने ही किया होता है।
हेलो प्रतीक,
मुझे बचाओ प्रतीक, प्लीज बचाओ मुझे। लेकिन तुम बोल कौन रही हो? मैं तुम्हारे साथ तुम्हारे कॉलेज में ही पढ़ती हूँ प्रतीक, और मैं तुम्हारे घर के पास में ही हूँ, और तुम्हारा नंबर मैंने व्हाट्सएप ग्रुप में से लिया है। यहाँ पर कुछ शराबी गुंडे मेरा पीछा कर रहे हैं प्रतीक, प्लीज जल्दी से बाहर आओ और बचाओ मुझे। क्या? हे भगवान, तुम चिंता मत करो, मैं अभी पहुंच रहा हूँ वहां पर, और तुम डरना मत। ठीक है प्रतीक, जल्दी आओ।
प्रतीक अब मंदिर की दहलीज पार कर देता है और वो सम्मोहित हो जाता है और सम्मोहित होकर वो सीधे मास्क वाली लड़की के पास पहुंचता है। बहुत खूब, अच्छा हुआ जो तुम यहाँ पर आ गए। ये लो, ये लड्डू का प्रसाद कल अपने घर वालों को दे देना। अब जाओ यहाँ से।
ठीक है।
फिर प्रतीक वो प्रसाद लेकर वापस मंदिर पहुंचता है। <laughs> बेवकूफ कहीं का। अब ये जादू टोने से अभिमंत्रित प्रसाद को खाकर गिरीश, प्रतीक और राहुल तीनों भी मंदिर में रहकर भी मेरे जादू टोने से सम्मोहित हो जाएंगे और सीधे मेरे पास चले आएंगे। इस प्रसाद का नव्या और कस्तूरी पर कुछ असर नहीं होगा, लेकिन वो दोनों अपने तीनों घर वालों को बचा नहीं पाएगी। उन दोनों माँ बेटी ने मेरा सब कुछ बर्बाद कर दिया, अब उनकी बर्बादी भी नजदीक है। फिर अगली सुबह प्रतीक सभी को वो अभिमंत्रित प्रसाद देता है।
अंकल आंटी, ये प्रसाद लीजिए, और भैया भाभी आप भी खाइए इसे। अरे वाह प्रतीक, ये लड्डू तो काफी स्वादिष्ट है, लेकिन मंदिर में अभी तक पंडित जी आए भी नहीं, तो तुझे ये प्रसाद कहाँ से मिला?
हाँ देवर जी,
वो दरअसल मुझे ये प्रसाद पंडित जी ने ही दिया है, और अब वह सुबह की पूजा का भोग प्रसाद लाने वापस घर पे गए हैं, थोड़ी देर में आते ही होंगे।
अच्छा, इसका मतलब ये है कि वो जब यहाँ पर आए थे तब हम सब सो रहे थे।
हाँ आंटी।
लेकिन किसी को कुछ पता नहीं चलता कि प्रतीक ये सब झूठ बोल रहा है। और उस प्रसाद को खाने के कुछ ही देर बाद नव्या और कस्तूरी दोनों देखती है कि गिरीश, प्रतीक और राहुल तीनों फिर से मंदिर के बाहर जा रहे हैं। अरे नहीं, अभी दो मिनट पहले तो ये तीनों एकदम ठीक थे, लेकिन अब इन्हें क्या हो गया, ये कहाँ निकल लिए?
अरे माँ, ये तीनों फिर से अजीब तरीके से चल रहे हैं, ठीक वैसे ही जैसे सम्मोहित होने के बाद चलते हैं। लगता है इन पर जादू टोने का असर हो रहा है।
लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है बेटा, हम तो मंदिर में हैं और उसके बाद भी ये तीनों सम्मोहित कैसे हो सकता है?
वो इसीलिए माँ, क्योंकि अभी अभी एक औरत मुझे बोली कि पंडित जी की तबीयत खराब होने के कारण आज दूसरे पंडित जी देर से आएंगे।
इसका मतलब प्रतीक ने हमसे झूठ बोला?
हाँ माँ, शायद उस प्रसाद में ही कुछ गड़बड़ रही होगी।
लेकिन ये कैसे संभव है बेटा, और इसका असर हम पर क्यों नहीं हुआ? ये सब सोचने का समय नहीं है माँ, हमें उन तीनों का पीछा करना होगा और उन्हें कल रात की तरह फिर से रोकना होगा, वरना बहुत देर हो जाएगी और हम उन तीनों को खो देंगे माँ। नहीं नव्या, शुभ शुभ बोल बेटी, कुछ नहीं होगा उन तीनों को। फिर कस्तूरी और नव्या उन तीनों के पीछे भागती है और वो तीनों एक घर में घुस जाते हैं जहाँ पर वो मास्क वाली लड़की होती है। आज तुम तीनों की जान नहीं बचने वाली, चलो जल्दी से इस मेज पर रखी जहर की शीशियां उठाओ और पी लो जहर। ठीक है। जल्दी से मेरे आदेश का पालन करो, जल्दी पी लो इसे। वो तीनों जहर पीने जा ही रहे होते हैं कि तभी वहां पर कस्तूरी और नव्या पहुंच जाती है। रुक जाओ, आप तीनों ये जहर नहीं पिएंगे। तुम दोनों मास्क वाली लड़की, बस बहुत हुआ तेरा, तू अब हमारा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगी। इतने दिनों से जीना दुश्वार कर रखा है तूने हमारा, जरा हम भी तो देखें कि आखिर तू है कौन। नव्या, हटा इसका नकाब। फिर नव्या उस लड़की का मास्क हटाती है और वो उसका चेहरा देखकर एकदम चौंक जाती है। तुम तो तुम हो जो ये सब कर रही हो। मुझे लगा ही था कि ये सब इसने ही किया होगा। आखिर कौन है ये लड़की, जानने के लिए हमारा अगला भाग देखना ना भूलें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। मन्नारा की शादी शुभम से होती है। वो जब अपने ससुराल में गृह प्रवेश करती है तभी उसके साथ ट्रक भर के दहेज लेकर आती है और साथ ही उसकी नौकरानी नैना भी होती है। अरे मन्नारा बहू, ये दहेज के सामान के साथ किसे लाई हो तुम? हाँ बहू, कौन है ये? माजी पापा जी, ये नैना है, मेरी पर्सनल नौकरानी। ये सिर्फ मेरे ही काम करेगी। अब ससुराल में आने के बाद ये मायके में क्या करेगी, इसीलिए मैं यहाँ पर भी इसे लेकर चली आई। Hello uncle aunty ji, hello Shubham sir. Hello, बहू के साथ साथ तुम्हारा भी इस घर में स्वागत है नैना। शुक्रिया अंकल जी। मन्नारा पहले तो अकेली थी, लेकिन शादी होने के बाद में नैना से उसकी और उसके पति की नजदीकियां देखी नहीं जाती। जब जब वो दोनों कहीं बाहर जाती, एक दूसरे के साथ वक्त बिताते या फिर एक दूसरे के लिए कुछ खरीद कर लाते, तब तब नैना को जलन होने लगती है। मन्नारा, ये देखो, मैंने तुम्हारे लिए गजरा लाया है, कल हम दोनों सुबह मंदिर जाएंगे, तब तुम ये गजरा लगाना। गजरा लगाने पर तुम्हारी खूबसूरती में और भी ज्यादा निखार आ जाएगा। How sweet Shubham, thank you so much मेरे पतिदेव। मैं कल इसे जरूर लगाऊंगी, तुमने इतने प्यार से जो लाया है। उनकी बातें सुनकर नैना को अब गुस्सा आता है। मन्नारा मैडम जब सिंगल थी तब मुझे इसकी सुंदरता से जलन थी, लेकिन अब अब इसकी खुशियों से जलन होने लगी है। इसे इतना अच्छा पति और ससुराल मिला है और एक मैं ही यहाँ पर अटक गई हूँ। हम्म, काश मेरे पास भी वो सब होता जो मैडम के पास है। फिर एक दिन जब मन्नारा सबको खाना परोसती है तब उसे चक्कर उसके सास ससुर बहुत खुश होते हैं। अरे वाह मन्नारा बहू, क्या बेहतरीन खाना बनाया है तुमने, आज तो मजा ही आ गया, कितना स्वादिष्ट खाना बनाया है तुमने। Thank you माँ जी, जस्ट माइंड ब्लोइंग मन्नारा। और बहू, इसी बात पर तुम्हें आज शगुन का नेक तो मिलना ही चाहिए। एक मिनट हाँ। फिर सोमेंद्र अपने जेब से कुछ पैसे निकालता है और वो मन्नारा के हाथ में थमाने जा ही रहा होता है, लेकिन उससे पहले ही नैना अपना हाथ आगे करती है। अंकल जी, ये नेक मेरा है। क्या? अरे नैना, बोरा वोरा गई है क्या तू? नहीं माँ जी, ये सही कह रही है, इस नेक का हक तो इसे ही मिलना चाहिए, क्योंकि ये सारा खाना इसी ने बनाया है, मैंने कुछ भी नहीं बनाया। क्या?
अरे वाह नैना, तुमने तो कमाल ही कर दिया।
आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, बस मेरा खाना बनाने का मन किया इसीलिए मैंने बना दिया।
बहुत खूब नैना, और ये लो तुम्हारा नेग। और मन्नारा बहू, कुछ सीखो नैना से। वैसे तुम्हारा खाना इतना बुरा भी नहीं होता, पर नैना का खाना तो एकदम बढ़िया है।
नैना की तारीफें सुनकर मन्नारा थोड़ी सी नाखुश हो जाती है। वहीं नैना को बहुत ज्यादा खुशी मिलती है। अब मैं इसकी पर्सनल नौकरानी हूँ, यानी एक किस्म से छोटी बहन ही हूँ ना। तो इसका मतलब ये है कि मैं शुभम की साली हुई, और साली तो आधी घरवाली होती है। अब देखना मन्नारा, कैसे मैं तेरा सब कुछ लूट कर सबको तुझसे दूर लेकर जाऊंगी, क्योंकि अब जब मैं यहाँ पर अटक ही चुकी हूँ तब मैं इस परिवार को और शुभम को तो अपना बनाकर ही रहूंगी। फिर एक रोज नैना देखती है कि शुभम मन्नारा के लिए मूवी टिकट्स बुक कर रहा है।
चलो ग्रेट, मैंने मूवी की टिकट्स तो बुक करके रख दी है। अब शाम को मैं और मन्नारा हम दोनों मजे से जाएंगे मूवी डेट पर। वो तो अभी काम में बिजी होगी ना, तो उसे बाद में ही बताऊंगा मैं, उसे सरप्राइज भी मिलेगा।
अच्छा, तो आज शुभम मन्नारा को मूवी डेट पर जाने का प्लान बना रहा है, लेकिन इस नैना नाम की काली बिल्ली के होते हुए तुम दोनों एक साथ कैसे जा पाओगे थिएटर में? मैं तो कुछ ऐसा कांड करूंगी जिसके चलते शुभम और मन्नारा दोनों एक साथ मूवी पर जा ही नहीं पाएंगे। फिर नैना तुरंत मन्नारा की शाम की पार्लर की अपॉइंटमेंट बुक करती है और उसे जाकर ये बताती है, मैडम मैंने आज शाम को आपकी साढ़े चार बजे पार्लर की अपॉइंटमेंट बुक की है। अरे लेकिन वो तो दो दिन बाद होने वाली थी ना, और अगर शाम को मुझे घर पर कोई काम रहा तो? नहीं मैडम, आज शाम को आपको कोई काम नहीं है। अंकल जी और आंटी जी का व्रत है जो वो दोनों कल ही तोड़ेंगे, और आपके और सर के लिए मैंने खाना बना दिया है, और पार्लर में दो दिनों बाद बहुत रश होगा क्योंकि तभी पार्लर की सेकेंड एनिवर्सरी के चलते डिस्काउंट होगा, इसीलिए आप अपना काम आज ही निपटा लो। ठीक है नैना, और सही किया तुमने जो मेरी आज की अपॉइंटमेंट बुक कर दी। फिर मन्नारा शाम में पार्लर चली जाती है और जब शुभम को पता चलता है कि मन्नारा घर पर नहीं है तभी, अरे नैना, तुमने मन्नारा को कहीं देखा है क्या? कहाँ गई है वो?
अरे सर, मैडम तो पार्लर गई है, उन्होंने आज पार्लर की अपॉइंटमेंट ली थी ना, इसीलिए अभी तो उन्हें आने में रात हो जाएगी। चार से पाँच घंटे लगते हैं उन्हें पार्लर में।
क्या चार से पाँच घंटे? ओ गॉड, क्या हुआ शुभम बेटा? अरे माँ, मैंने सोचा था कि मन्नारा को मूवी डेट पर लेकर जाऊंगा, उसे सरप्राइज भी मिलेगा, लेकिन वो तो घर पर है ही नहीं, और मैंने तो मूवी की टिकट्स भी बुक कर दी है। हे भगवान, तो तू अब एक काम कर, नैना को लेकर जा, मैं और तेरे पापा अब मंदिर जाने वाले हैं। बेचारी नैना भी घर में अकेली ही रहती है, इसे भी तो बाहर घूमने फिरने का मन करता होगा ना। जा बेटा, इसे ही लेकर जा।
अरे नहीं नहीं आंटी जी, ये आप कैसी बातें कर रही हो?
माँ बिल्कुल सही कह रही है, क्योंकि मैंने मूवी की टिकट्स तो ऑलरेडी बुक कर दी है, तो पैसे वेस्ट क्यों करना है। चलो जल्दी से रेडी हो जाओ।
लेकिन साहब, मैं आपके साथ कैसे आ सकती हूँ?
हाँ तो उसमें क्या हुआ नैना, चलो अब जल्दी से तैयार होकर आओ। फिर शुभम और चित्रा के कहने पर नैना उसके साथ मूवी देखने चली जाती है और उसके बाद वो दोनों खूब घूमते हैं।
<laughs>
शुभम के साथ मुझे कितना अच्छा लग रहा है मन्नारा की जगह लेकर। आज तो मुझे बहुत मस्त फील हो रहा है। अच्छी चाल चली मैंने। अब जब मन्नारा को पता चलेगा कि मैं और शुभम थिएटर गए थे, तब उसे बहुत बुरा लगेगा। <laughs>
फिर जब मन्नारा घर वापस लौटती है, तभी वो नैना और शुभम को एक साथ घर लौटते हुए देखती है और उन दोनों को साथ देखकर वो हैरान रह जाती है और उसे बहुत बुरा लगता है। ये नैना और शुभम, ये दोनों एक साथ कहाँ पर गए थे?
अरे बहू, मैंने ही इन दोनों को साथ भेजा था। अब तुम तो पार्लर चली गई थी ना, और शुभम ने तो मूवी की टिकट्स भी खरीदी थी, इसीलिए वो टिकट्स वेस्ट ना हो जाए, इसीलिए मैंने नैना को उसके साथ भेज दिया।
अरे लेकिन नैना को साथ लेकर जाने की क्या जरूरत थी? वो अपने किसी दोस्त को भी लेकर जा सकता था ना।
माफ करना मैडम, लेकिन मुझे तो सर और आंटी जी ने कहा था जाने के लिए। मैं घर पर खाली ही बैठी थी ना, इसीलिए।
अच्छा अच्छा ठीक है, अब ज्यादा एक्सप्लेनेशन देने की कोई जरूरत नहीं है। मन्नारा अब देखती है कि दिन ब दिन नैना और शुभम की नजदीकियां कुछ ज्यादा ही बढ़ रही है। फिर एक दिन जब शुभम अपना टिफिन घर पर भूलकर जाता है, तभी नैना उसे टिफिन देने ऑफिस चली जाती है।
Thank you so much Naina, तुम मुझे टिफिन देने यहाँ ऑफिस तक चली आई, वो भी इतनी तपती धूप में। You are welcome Shubham sir.
अरे लेकिन तुम क्यों आई? मन्नारा को भेज देती ना।
माफ कीजिए सर, मैं इसे बिना बताए ही चली आई। मैडम तो सो रही थी ना, इसलिए मैंने उन्हें डिस्टर्ब करना सही नहीं समझा।
अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं। Once again thank you.
Ji sir, चलती हूँ मैं।
फिर नैना वहां से चली जाती है और बाद में फोन पर, क्या यार मन्नारा, टिफिन लेकर ऑफिस में तुम्हें आना चाहिए था, तो वहां पर नैना आ गई। वैसे नैना अच्छी लड़की है, हमेशा मेरा ख्याल रखती है। अरे बस करो शुभम, और नैना के गुणगान मत गाओ, और हाँ उससे बातचीत भी कम किया करो, क्योंकि तुम जब किसी और लड़की के साथ बात करते हो वो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आता।
लेकिन मन्नारा, तुम ऐसे क्यों कह रही हो?
तुम्हें अच्छी तरह से पता है शुभम कि मैं तुम्हें बाकी लड़कियों के साथ क्लोज नहीं देख पाती, सो प्लीज तुम उस नैना से दूर ही रहो। जितना ज्यादा तुम उसके साथ फ्रेंडली बनोगे उतनी ही ज्यादा वो तुमसे क्लोज होती जाएगी।
अच्छा बाबा ठीक है, जैसा आप कहो बीवी साहिबा।
मन्नारा को उस दिन बहुत ज्यादा गुस्सा आता है और वो नैना के पास जाकर उसे भी वो खूब सुनाती है। कान खोलकर सुन लो नैना, आज से तुम शुभम की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखोगी। तुम मेरी पर्सनल नौकरानी हो तो वही बनकर रहो, सिर्फ मेरे काम करो, दूसरों के काम करने के लिए मैं हूँ, तुम्हारी वहां पर कोई जगह नहीं है। पर मैडम, मैंने ऐसा क्या कर दिया? आप तो सो रही थी ना, इसीलिए मैंने आपका काम कर दिया। लेकिन उस सब की कोई जरूरत नहीं थी, मैं अपने काम खुद कर सकती हूँ। जो काम मैं तुम्हें बताऊंगी अब से तुम वही करोगी। खुद का दिमाग लगाने की तुम्हें कोई जरूरत नहीं है और आगे से वैसी कोशिश भी मत करना, वरना मुझसे बुरा और कोई नहीं होगा। ठीक है मैडम। मन्नारा की बातें सुनकर नैना का भी माथा फिर जाता है। ये खुद को आखिर क्या समझती है, बस बहुत हो गई ये चालें, अब मैं सीधा वार करूंगी और ऐसा वार कि सब कुछ आर पार हो जाएगा। जो मुझे नहीं करना चाहिए वही करूंगी मैं अब। अब तू देख मन्नारा कैसे मैं तेरा घर तोड़ती हूँ। फिर एक रात जब घर वाले पड़ोस की किसी बर्थडे पार्टी में गए होते हैं, तभी नैना मौका देखते ही ऑफिस से आए शुभम को एक जूस पिलाती है। सर जी, ये जूस पीजिए, बहुत गर्मी है ना, इसीलिए इस ठंडे ठंडे जूस को पीकर आपको काफी हद तक राहत मिलेगी।
Thank you so much Naina, लेकिन बाकी घर वाले कहाँ पर है, कब तक आएंगे वो?
पता नहीं सर, पर जल्द ही आ जाएंगे, क्योंकि अंकल जी और आंटी जी की दवाइयों का टाइम भी हो गया है।
अच्छा ठीक है।
फिर उस जूस को पीकर अचानक से शुभम का सर चकराने लगता है और तभी नैना उसे अपने साथ कमरे में लेकर जाती है और उसके साथ सोकर फोटोज क्लिक करती है। फिर बाद में जब मन्नारा, चित्रा और सोमेंद्र घर आते हैं तभी, हे भगवान, ये सोहम तो सो भी गया, शायद थक गया होगा बेटी।
अरे नैना, शुभम ने खाना तो खाया ना?
हाँ अंकल जी, सर को बहुत भूख लगी थी तो मैंने उन्हें खाना खिला दिया।
चलो अच्छा है।
लेकिन अगली सुबह अचानक से मन्नारा के फोन पर नैना वो फोटोज भेज देती है, जिन्हें देखकर मन्नारा गुस्से से लाल हो जाती है और वो नैना को एक जोरदार थप्पड़ मारती है। अरे नालायक बेशरम औरत, तेरी हिम्मत कैसे हुई? तुम मेरे पति के साथ ऐसा करने की सोच भी कैसे सकती हो? She नैना, अरे इससे पहले कि मैं तेरे बाल नोच कर तेरा बुरा हाल कर दूं, अभी के अभी दफा हो जा यहाँ से, मुझे तेरी शक्ल भी नहीं देखनी। अरे नहीं मैडम, माफ कर दो मुझे, मैं आइंदा से ऐसा नहीं करूंगी। प्लीज मैडम, प्लीज माफ कर दीजिए। अरे बस करो अपना ये नाटक और निकल जाओ यहाँ से। मन्नारा और बाकी घर वाले नैना की माफी स्वीकार नहीं करते और उसे उस घर से बाहर निकाल देते हैं, जिसके बाद मन्नारा अपने पति और सास ससुर के साथ खुशहाल जीवन जीती है।
अंकिता अपने पति अभिजीत, सास विद्या और ससुर यशपाल के साथ रहती है। अभिजीत की बहन नव्या की शादी अंकिता के बड़े भाई रमन के साथ हुई होती है। अंकिता रोज दिन में सब्जी और रात में चावल ही पकाती है। एक रात, ये क्या है अंकिता बहू, एक हफ्ते से देख रहा हूँ तुम दिन में सब्जी रोटी और रात में चावल पकाती हो, रात में भी रोटियां बनानी चाहिए बहू। और नहीं तो क्या, अरे कल रात को भी तुमने चावल की ही खिचड़ी बनाई थी और आज ये पुलाव और पापड़, अरे इससे क्या पेट भरेगा? तुम्हें तो पता ही है ना, तुम्हारा पति यानी हमारा अभी दिन भर काम करके थका हारा घर आता है, उसे बहुत भूख लगती है रात को। माँ जी पापा जी, मैं भी दिन भर घर के सारे काम करके थक जाती हूँ, इसीलिए मैं रात में कुकर में चावल पका देती हूँ। लेकिन अंकिता, चुप रहो अभी। बहू, ये क्या तरीका है अपने पति से बात करने का? लेकिन माँ जी, ऐसा तो नहीं है ना कि रात को मैं आपको कुछ खाने को ही नहीं देती। शादी के बाद एक बहू को दिन भर कितने सारे काम होते हैं, और ये बात तो आप अच्छे से जानते हो माँ जी। पर बहू, सबके लिए दो रोटी बना दोगी तो क्या जाएगा तुम्हारा? दिन में जो तुम सब्जी बनाती हो उसी के साथ हम खा लेंगे रात में। नहीं पापा जी, मैं इतनी मेहनत नहीं कर सकती। अगर इतना सब करती बैठी तो मुझे बिस्तर पकड़ना होगा। अरे मैंने शादी की है, कोई नौकरी नहीं ज्वाइन की जो मैं दिन रात बस आप लोगों के काम ही करती बैठूं। इतना कहकर अंकिता वहां से चली जाती है। फिर अगले दिन अंकिता अभिजीत को दो रोटी और पनीर की सब्जी पैक करके देती है। ये लो, ये पनीर की सब्जी बनाई है मैंने और साथ में थोड़ा अचार भी दिया है, खा लेना इसे। लेकिन अंकिता, ये लंच में रोटियां चबा चबा कर मैं पक गया हूँ, दिन में थोड़ा चावल भी बना दिया करो टिफिन में। नहीं नहीं, देखो अभी दिन में चावल खाओगे तो नींद आएगी और फिर तुम काम ठीक से कैसे करोगे भला, जिसके बाद तुम्हारा प्रमोशन भी नहीं हो पाएगा। नहीं नहीं, मैं ये रिस्क बिल्कुल नहीं ले सकती। अरे अंकिता, ये कैसी बातें कर रही हो तुम? बिल्कुल सही कह रही हूँ मैं, मैं एक्स्ट्रा का काम नहीं करने वाली। ऑलरेडी मेरे पास ढेर सारे काम पड़े हैं, इसीलिए तुम मुझे एक्स्ट्रा का काम बिल्कुल भी मत देना। अब जाओ यहाँ से।
जो दिया है वही चुपचाप खाओ, वरना भूखे रहो। बेचारा अभिजीत चुपचाप टिफिन लेकर ऑफिस चला जाता है। लेकिन रात में जब अंकिता फिर से सबको चावल खिलाती है, तभी उस पर सभी लोग गुस्सा हो जाते हैं। बस कर अंकिता बहू, अरे हम कुछ बोलते नहीं, इसका मतलब ये नहीं है कि तू अपनी ही मनमर्जी करती रहे। तुम्हारे पापा जी को पिछले एक हफ्ते से रात को सोने के बाद भी भूख लगती है, जिस कारण मुझे उठकर उनके लिए कुछ ना कुछ बना कर देना पड़ता है, जो उनकी सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है अंकिता। अरे इतने लेट में उन्हें कुछ खाने से अच्छा तो यही है ना कि रात में खाते समय उनके लिए तुम दो रोटियां बनाया करो। अंकिता बहू, दाल चावल और रोटी सब्जी, ये चार पदार्थ तो घर में दिन और रात में दोनों पहर बनने चाहिए। लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि तुम ये सब क्यों नहीं करना चाहती। देख बहू, कल से दिन और रात में दोनों समय दाल और चावल और रोटी सब्जी बनेगी, समझ गई तुम? ठीक है। फिर अगले दिन अंकिता दिन में तो रोटी सब्जी के साथ में चावल भी बना देती है, लेकिन रात में वो चुपके से अपने पति के पैसों से रेस्टोरेंट से रोटियां मंगवाती है और सबको यही लगता है कि रात में अंकिता ने खुद ने रोटियां बनाई है। फिर एक रात विद्या खाना खाकर वॉक करने जाती है। अरे विद्या बहन, हो गया खाना पीना? हाँ सुपर्णा बहन, हो गया। आपका हुआ कि नहीं? हाँ हाँ अभी हुआ, इसीलिए तो वॉक करने निकली हूँ। बड़ी ठंड हो गई है नहीं? हाँ सो तो है। और कैसा था फिर उस नए रेस्टोरेंट का खाना? रेस्टोरेंट का खाना? ये आप क्या कह रही हो सुपर्णा बहन, हमने तो आज घर का खाना खाया है, बाहर से कोई खाना नहीं मंगवाया। अरे लेकिन मैंने तो उस रेस्टोरेंट के डिलीवरी वाले बॉय को आपके घर में खाना देते हुए देखा था और अंकिता ने उसे पैसे भी दिए थे और वो तो आपकी रसोई की खिड़की से खाना दे रहा था। क्या? विद्या समझ जाती है कि अंकिता ने रोटियां बाहर से मंगाई है। फिर घर जाने के बाद वो ये बात सबको बताती है। क्या? हाँ यही सच है, इस अंकिता ने बाहर से रोटियां मंगवाई थी। तभी मैं सोचूं कि रोटियां इतनी अलग क्यों लग रही थी, क्योंकि अंकिता बहू के हाथ की रोटियों का स्वाद कुछ और ही होता है। अंकिता, ये तुमने बहुत गलत किया है, लेकिन अभी
मैं तो वो। अरे बंद कर अपना मुंह, हर बार की तरह वही घिसी पिटी सफाई मत देना। हम सब जानते हैं कि तू कितनी बड़ी झूठी है। कल से बिना किसी नाटक के तुझे सारे पकवान बनाने होंगे, और अगर तुमने नहीं बनाए तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। फिर अगले दिन घर में मेहमान आते हैं और तभी अंकिता जानबूझकर रोटियां जला देती है। अब देखना कैसे इन जली हुई रोटियों को खाकर मेहमान बुराई करेंगे और फिर माँ जी को ही सारी रोटियां बनानी पड़ेंगी। <laughs> जली हुई रोटियां देखकर मेहमान विद्या से कहते हैं, अरे विद्या बहन, ये कैसी रोटियां है? तुम्हारी बहू को तो ठीक से रोटियां भी सेकने नहीं आती। अरे कुछ संस्कार नाम की चीज है या नहीं उसमें? अरे नहीं नहीं, वो दरअसल। क्या विद्या, इतना बेस्वाद खाना खिला रही हो तुम हमें। तुम्हारे घर आने पर हमारे साथ ऐसा पेश आया जाएगा, ये हमने तुमसे कभी उम्मीद नहीं की थी। मेहमानों की बातों का विद्या और यशपाल को बहुत बुरा लगता है, लेकिन विद्या समझ जाती है कि ये सब अंकिता ने जानबूझकर ही किया है। फिर मेहमानों के जाने के बाद, बस अब बहुत हुआ अंकिता बहू, अब तो इस घर में बिल्कुल भी नहीं रहेगी। दिन में चावल और रात में रोटी बनाने से तुझे बहुत आलस आता है ना? ठीक है, अब तू हमेशा हमेशा के लिए आराम करने अपने मायके चली जा। मैं अपने पति और अपने बेटे को संभाल लूंगी, हमें तुम्हारी कोई जरूरत नहीं है। क्या? हाँ अंकिता, तुम इतनी सी बात के कारण ये सारे नाटक कर रही हो। मुझे तुमसे ये उम्मीद बिल्कुल भी नहीं थी। तुम मेरे माँ और पापा के लिए इतना भी नहीं कर सकती क्या? बहू, तुम अपने मायके जा सकती हो और वहीं पर जाकर आराम करो। हम तुम्हें अब से किसी भी प्रकार की तकलीफ नहीं देंगे। जाओ, अपनी जिंदगी अपने उसूलों पर जियो। लेकिन पापा जी, मेरी बात तो सुनिए। अब हमें कुछ भी सुनना और समझना नहीं है, चली जाओ यहाँ से। फिर अंकिता अपने मायके चली आती है और वहां पर जाने के बाद वो देखती है कि उसकी भाभी नव्या उसकी माँ जानकी और भाई रमन की कितनी अच्छे से देखभाल कर रही है। माँ जी, चलिए अब आप ये खाने के बाद ये दवाई भी खा लीजिए, और ये मैंने आपके लिए गरम-गरम हल्दी वाला दूध बनाया है। इसमें मैंने इलायची, लौंग, अदरक और बाकी के मसाले भी डाले हैं। आपको पिछले हफ्ते सर्दी जुकाम हुआ था ना, इसीलिए। धन्यवाद नव्या बहू, तुम सच में बहुत अच्छी हो। भगवान करे तुम्हारी जैसी बहू हर सास को मिले। बस बहू, अरे मैं तो ये कहता हूँ कि भगवान नव्या जैसी बीवी हर लड़के को दे। सच में तुम जिस तरह से मेरी माँ का ख्याल रखती हो वो देखकर मुझे बहुत अच्छा लगता है नव्या। अरे उसमें कौन सी बड़ी बात है, आपकी माँ मतलब मेरी ही माँ है ना। मैं तो इनसे तुमसे भी ज्यादा प्यार करती हूँ रमन, समझे तुम? <laughs> चलो अब मैं तुम्हारे और अंकिता के लिए गर्मा गर्म नूडल्स लाती हूँ। ये नूडल्स मैंने स्पेशल अंकिता के लिए बनाए हैं। अंकिता ने अपने घर वालों को कुछ भी बताया नहीं होता कि वो वहां पर क्यों आई है, लेकिन अपने घर पर आने के बाद नव्या को देखकर उसे अपनी गलती का एहसास हो जाता है और उसे बहुत शर्मिंदगी भी महसूस होती है। कितनी बुरी हूँ मैं, यहाँ नव्या मेरी माँ और मेरे भाई का कितने अच्छे से ख्याल रख रही है, उनकी हर एक छोटी से छोटी चीज का ध्यान रख रही है, और उधर मैं हूँ जो अपने सास ससुर का कुछ भी ख्याल नहीं रख रही। नहीं नहीं, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। जो रायता मैंने फैलाया है उसे मैं फिर से समेटूंगी और अपनी सारी गलतियां सुधारूंगी। फिर अंकिता अपने ससुराल आती है और हाथ जोड़कर अपने सास ससुर और पति से माफी मांगती है। माँ जी पापा जी, मुझे माफ कर दीजिए और अभी I am really sorry, मैंने तुम्हारा भी दिल बहुत दुखाया है। मैं एक बहुत ही बुरी बहू और बुरी बीवी हूँ, लेकिन अब मुझे अपनी गलतियों का एहसास हो चुका है। मुझे बहुत शर्मिंदगी हो रही है अपने किए पर। माँ जी पापा जी, अपनी बेटी समझकर मुझे अपनी गलतियों को सुधारने का एक आखिरी मौका दीजिए। प्लीज माँ जी, मैं आपसे वादा करती हूँ कि मैं एक सर्वगुण संपन्न बहू बनकर दिखाऊंगी। प्लीज माँ जी, प्लीज पापा जी। ठीक है बहू।
हाँ बहू, हम तुझे माफ करते हैं। तुम्हारी आंखों में देखकर सच में महसूस हो रहा है कि तुम दिल से माफी मांग रही हो।
देर आए पर दुरुस्त आए, तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो चुका है। ये सुनकर और देखकर बहुत अच्छा लग रहा है अंकिता। अब हम सब एक नई शुरुआत करेंगे और खुशी से साथ रहेंगे। हाँ अभी तुमने बिल्कुल सही कहा। फिर उस दिन के बाद से अंकिता के बिहेवियर में काफी सुधार आता है और खाना बनाने के साथ साथ वो अपने बाकी के काम भी अच्छे से करने लगती है और किसी को शिकायत का कोई मौका नहीं देती।